दोस्तों, आज हम बनाएंगे बेसन और मेथी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी। इतनी लाजवाब बनती है दोस्तों, जब भी घर में कोई सब्जी ना हो तब भी आप इसको बना सकते हैं। और वैसे तो आप इसको रोज़ाना बनाना चाहोगे तो एक बार इस सब्जी को ज़रूर बनाइएगा दोस्तों, और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और बनाना बिल्कुल आसान है। तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने चार पाँच टेबल स्पून यहाँ पे बेसन लिए दोस्तों। इसी के साथ हम डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ी सी कलर के लिए यहाँ पे हल्दी डाली है, हल्दी पाउडर, और आधा चम्मच अजवाइन डाल दिया है और आधा चम्मच ही डाल देंगे इसमें नमक। एक चम्मच मैंने यहाँ पे देसी घी लिया है दोस्तों, आप इसकी जगह से रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, सरसों का तेल ना डालें। और इसमें गुनगुना पानी डालकर इसका बैटर तैयार कर लें। तो बैटर हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं और बहुत ही ज़्यादा पतला नहीं, मैं अभी आपको दिखा देती हूँ इसका बना के। तो देखिए दोस्तों, मैंने इस तरीके का ये बैटर बना के इसको अभी साइड में रख देते हैं, तब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल लिया है तीन टेबलस्पून। जब ये तेल गर्म हो जाए तो इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच के करीब हींग डालेंगे, एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। इसको हम थोड़ा हल्का ब्राउन कर लेंगे, ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा ब्राउन हो जाए। तो ये हल्का सा ब्राउन हमारा हो चुका है। तो फ्रेंड, अभी हम इसमें डाल देंगे मेथी, हरी मेथी। इससे इस सब्जी में जान आ जाएगी दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। अगर आप मेथी के बिना बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं, पर एक बार इस मेथी का इस्तेमाल करके देखिएगा, इसमें और भी ज़्यादा स्वाद आ जाएगा। तो इस मेथी को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। मैंने बारीक बारीक कट नहीं किया है, इसके पत्ते तोड़े हैं। आप चाहो तो इसको बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। और हाफ कटोरी मैंने यहाँ पे मेथी ली है, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं तो भी ये टेस्टी बनेगी। तो इसको थोड़ा सा हम फ्राई कर लेते हैं प्याज के साथ ही। जब ये थोड़ी सी फ्राई हो जाए तो हम डाल देंगे मसाले। इसमें एक चम्मच मिर्च, लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी का और डेढ़ चम्मच डाल देंगे इसमें धनिया पाउडर। तो जब हम मेथी को फ्राई करते हैं तो दोस्तों इसकी कड़वाहट कम हो जाती है और इसी के साथ हम मसालों को भी थोड़ा सा भून लेंगे। थर्टी सेकंड के लिए हमें भून लेना है, इससे सब्जी का कलर अच्छा आएगा। और यहाँ पे मैंने दस बारह लहसुन की कलियों को पीस लिया था और उसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसमें डाल दिया है। और अभी इसको भी हम मिक्स कर देंगे। तो जब हमारा ये पानी हल्का सा सूख जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे दही। तो दही यहाँ पे बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है दोस्तों, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ मैंने तीन टेबलस्पून के करीब गाढ़ा दही लिया है। तो इसको हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि दही हमारा फटे नहीं। और मीडियम हमें आंच रखनी है, ज़्यादा तेज़ आंच हमें नहीं रखनी है।
तो फ्रेंड, इसको लगातार चला के फिर हम ढक्कन लगा के दो तीन मिनट पका लेंगे जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो मसाले में सेपरेट हो चुका है ऑयल पूरी तरह से। तो देखिए पूरी तरह से ये मसाला हमारा पक चुका है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे दोस्तों पानी। पानी यहाँ पे मैं डालूंगी डेढ़ गिलास के करीब। besan ki sabji में पानी थोड़ा सा ज़्यादा जाता है तो इस बात का आप ध्यान रखें। और इसी के साथ डाल देंगे एक चम्मच नमक। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी को हम उबाला आने देते हैं दोस्तों। पानी जब अच्छे से उबल जाए तभी हमें आगे का ये प्रोसेस करना है, नहीं तो सब्ज़ी हमारी ख़राब हो जाएगी। तो जब पानी उबाला आ जाए तो हम ये भुजिया निकाल लेंगे। जैसे सेव निकालते हैं झर की सहायता से, वैसे हम निकालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा बेसन हाथ में लेके। तो देखिए जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ उसी तरीके से ये बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। पर एक बात का ध्यान रखना है कि नीचे आंच जगनी चाहिए, मतलब जलनी चाहिए आंच, लगातार उबाला आता रहना चाहिए पानी में, नहीं तो ये सब्जी घुल जाएगी। तो जब ये उबाला आता रहेगा तो ये आपस में चिपकेंगे नहीं भुजिया जो हमने निकाले हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। एक बार आपको पानी थोड़ा ज़्यादा लग रहा होगा, पर जब ये सब्जी बन के ठंडी हो जाएगी तो ये गाढ़ी हो जाएगी। तो इसको छः सात मिनट मैंने मीडियम आंच पे पका लिए है दोस्तों। आंच हमें कमी रखनी है। तो ये सब्जी हमारी पूरी तरह से बन गई है। अभी आपको ये थोड़ी पतली लग रही है, तो जब ये ठंडी हो जाएगी तो ये थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। आप चाहें तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं, पर मैंने मेथी डाली है तो हरा धनिया नहीं डाला। तो सब्जी पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।